Hello students, I am your Hindi teacher Deepika ma'am. Previous class में हमने जो हमारी कविता है करमवीर, इसको रीड किया था और इसके शब्दार्थ डिस्कस किए थे। आज की क्लास में हम इस कविता का अर्थ समझेंगे और उसको अपनी कॉपी में नोट करेंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारी कविता की चार पंक्तियाँ। देखकर बाधा विविध, बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं। काम कितना ही कठिन हो, किंतु उकताते नहीं, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। ये जो है हमारी कविता की प्रथम चार पंक्तियाँ हैं। प्रसंग। प्रसंग में हम बताते हैं कि ये कविता जो है किसने लिखी है या इस कविता में जब कवि लिख रहा था तो उसके क्या भाव है, वो किस चीज़ का वर्णन कर रहा है, ये सब चीज़ें हम प्रसंग में इंक्लूड करते हैं। तो करमवीर कविता में कवि ने कर्मशील लोगों के गुणों और विशेषताओं का वर्णन किया है। किन चीज़ों का वर्णन किया है कवि ने? कर्मशील लोगों के गुणों और विशेषताओं का वर्णन किया है। क्लियर? अब है व्याख्या। जो ये पंक्ति है हमारी, ये चार पंक्तियाँ, इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि जो कर्मशील व्यक्ति होते हैं वह अपने मार्ग में आने वाली अनेक प्रकार की रुकावटों, समस्याओं और बहुत से विघ्नों से घबराते नहीं हैं। देख बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं। तो इस पंक्ति का अर्थ यही है कि जो कर्मशील व्यक्ति है वो जीवन में आने वाली बाधाओं और समस्याओं या विघ्न को देखकर घबराते नहीं हैं। रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं। इसका मतलब है कि वे लोग वे लोग मीन्स कर्मशील लोग अपने भाग्य के भरोसे नहीं रहते और जीवन में दुख पाकर कभी वो पछताते नहीं हैं।
यानी कि उन्हें इस बात का पछतावा नहीं होता कि उनके जीवन में इतने सारे दुख और तकलीफ़ें क्यों हैं। नेक्स्ट लाइन, काम कितना ही कठिन हो किंतु उकताते नहीं। उकताते मीन्स ऊब जाना या किसी चीज़ से परेशान होना। तो इसका अर्थ क्या है? किसी भी कठिन से कठिन कार्य को करते हुए कभी परेशान नहीं होते। जो कर्मशील व्यक्ति है वो कठिन से कठिन कार्य को भी आसानी से कर लेता है, उससे कभी ऊबता या परेशान नहीं होता है। नेक्स्ट, भीड़ में चंचल बने जो वीर दिखलाते नहीं। यानी कि जो कर्मशील लोग हैं वो भीड़ में चंचल बनकर अपनी वीरता नहीं दिखलाते, बल्कि वो समझदारी से काम करते हैं और वीरता से कार्य करते हैं। तो ये हमारी जो प्रथम चार पंक्तियाँ हैं उसका प्रसंग और उसकी व्याख्या। आप इसको अपने रजिस्टर में ऐसे ही नोट करेंगे, नीट एंड क्लीन। ये हमारी नेक्स्ट पंक्तियाँ हैं। चलिए एक बार इनको रीड करते हैं। हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले, सब जगह सब काल में वे ही मिले फूले फले। आज करना है जिसे करते उसे है आज ही, सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वही। तो इन पंक्तियों का जो प्रसंग है वो भी सेम है कि जो कर्मवीर कविता है इसमें कवि ने कर्मशील लोगों के गुणों और विशेषताओं का वर्णन किया है। क्लियर? अब हम करते हैं व्याख्या। जो हमारी फर्स्ट लाइन है, हो गए एक आन में उनके बुरे दिन भी भले। तो इसमें कवि कहते हैं कि जो कर्मशील व्यक्ति है, जो मेहनती व्यक्ति है, वो अपनी मेहनत से अपने जो बुरे दिन हैं उनको भी अच्छे दिनों में बदल देते हैं। व्याख्या पढ़ते हैं। कवि कहते हैं कि कर्मशील लोग अपनी मेहनत से एक बार में बुरे दिन भी अच्छे दिनों में परिवर्तित हो जाते हैं। यानी कि जो वो मेहनत करते हैं उससे जो उनके बुरे दिन हैं वो अच्छे दिनों में बदल जाते हैं। नेक्स्ट लाइन, सब जगह सब काल में वे ही मिले फूले फले, यानी कि सभी जगह पर और सभी काल, यानी कि किसी भी परिस्थिति में, किसी भी समय में वही लोग फूले फले हैं जो कर्मशील है या मेहनती है। वह वह मीन्स कर्मशील व्यक्ति हर परिस्थिति में, हर जगह पर और हर समय पर उन्नति करते हैं। फूले फले मीन्स उन्नति करना। आज करना है जिसे करते उसे है आज ही, सोचते कहते हैं जो कुछ कर दिखाते हैं वही। इन दोनों पंक्तियों का जो मीनिंग है वो ये है कि जो हमारे कर्मशील लोग हैं वो जो कार्य करना चाहते हैं उसे करते हैं और अगर उन्हें वो कार्य आज करना है तो उसे वो आज ही करते हैं। हम्म, अपना हर कार्य समय पर करते हैं। जो कर्मशील लोग हैं वो अपना हर कार्य समय से करते हैं, टाइम पर पूरा करते हैं। जो कार्य आज करना है, जो काम उन्हें आज करना है उसे आज ही करते हैं। कभी भी वो अपने काम को दूसरे दिन पर नहीं छोड़ते। वह वह मीन्स कर्मशील व्यक्ति। वह किसके लिए आया है? कर्मशील व्यक्ति जो भी कुछ करने के बारे में सोचते हैं उसे कर दिखाते हैं। तो इन पंक्तियों में जो कवि है वो कह रहे हैं कि जो कर्मशील व्यक्ति है वो अपनी मेहनत और लगन से अपने बुरे दिनों को अच्छे दिनों में बदल देते हैं। वो किसी भी परिस्थिति में या किसी भी समय में हो, अपने हमेशा वो उन्नति करते हैं अपनी मेहनत के थ्रू। और जो कार्य वो जब करना चाहते हैं, जैसा काम वो करने की सोचते हैं, उस कार्य को वो कर दिखाते हैं। तो ये हमारी इन कविताओं का जो ये कविता है, इसकी इन चार पंक्तियों का प्रसंग और उसकी व्याख्या थी। नेक्स्ट कुछ पंक्तियाँ। मानते जी की है, सुनते सदा सबकी कही, जो मदद करते हैं अपनी इस जगत में आप ही।
इन पंक्तियों में जो कवि है, वो ये कहना चाहते हैं कि जो कर्मशील व्यक्ति है, वो हमेशा सबकी बातें सुनते हैं, परंतु करते वही है जो उनके मन में होता है, जो वो खुद करना चाहते हैं। भूल कर वे दूसरों का मुँह कभी तकते नहीं। कभी भी किसी भी परिस्थितियों में वो किसी और के भरोसे नहीं रहते। कौन ऐसा काम है वे कर जिसे सकते नहीं? ऐसा कौन सा कार्य है जिसे कर्मशील व्यक्ति नहीं कर सकते? वो अपनी मेहनत और लगन से सभी कार्य को कर सकते हैं। लोग जब ऐसा समय पाकर जन्म लेंगे कभी, देश की और जाति की होगी भलाई भी तभी। जब लोग ऐसी समझ पाकर ऐसे कर्मशील व्यक्ति जन्म लेंगे, तभी देश की और जाति की भलाई होगी, उनकी प्रगति होगी। चलिए प्रसंग देखते हैं। कविता कर्मवीर में कवि ने कर्मशील लोगों के गुणों और विशेषताओं का वर्णन किया है। सेम है। व्याख्या। कवि कहते हैं कि कर्मशील लोग सबकी बातें सुनते हैं, परंतु करते अपने मन की है। जो इस संसार में अपनी सहायता अपने आप करते हैं, इस दुनिया में जो अपनी सहायता खुद करते हैं, वह किसी भी काम को करने के लिए दूसरे के भरोसे नहीं रहते या किसी की, किसी और का इंतज़ार नहीं करते कि कोई आएगा और उसकी हेल्प करेगा। उसके लिए ऐसा कोई भी कार्य नहीं है जिसे वह नहीं कर सकता। उसके लिए मतलब कर्मशील व्यक्ति के लिए। लास्ट दो पंक्तियों में कवि कहते हैं कि जब ऐसे कर्मशील लोग जन्म लेंगे तभी देश और जाति की भलाई होगी। क्लियर? तो ये हमारी जो है कविता थी और इसका प्रसंग सहित व्याख्या। आप स्क्रीनशॉट लेकर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेकर नीट एंड क्लीन इस पोएम को अपनी कॉपी में लिखेंगे और साथ ही उसकी व्याख्या भी करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम बुक वर्क और क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। Thank you and have a nice day.